हाई फ्रेंड्स नमस्कार स्वागत है आप सभी को हमारे यूटूब चैनल पे आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि पेटियम फोर बीजनीस अप्लिकेशन में स्टेटल का ओप्शन क्यों नहीं सभी को दिया गया है और मैं पेटियम फोर बीजनीस अप्लिकेशन से मैं अपने बैंक एकाउंट में पैसा स्टेटल करके भी दिखाऊंगा गयाज तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से एक छोड़ी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लिजाए गयाज क्योंकि इसी तरह के नए नए इसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो लाते रहता हूं तो गाइज चलिए हम लोग जान लेते हैं कि क्यों नहीं सेटलमेंट को आप्शन मिला और कैसे सेटल करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले मैं पेटियम फोर बिजनीस अप्लिकेशन इंस्टॉल कर लिया हूं और इसे ओपन कर लिया हूं देख सकते हैं मैं आज की डे पाचास रुगया पेमेंट असेप्ट कर लिया हूं तो चलिए सेटलमेंट को आफशन पर हम चलते हैं सेटलमेंट आफशन पर आयों तो देखे हैं यहां इस परकार का इंटरफेस आता है यहाँ पर सेटलनाव का ओप्षन आया है लेकिन गाइज बहुत सारे लोगों को सेटलमेंट का ओप्षन सेटलनाव का ओप्षन यहाँ पर नहीं मिल रहा है गाइज तो मैं आप सभी को बता दूँ कि टिंसन लेने की बात नहीं है गाइज अगर आप पेटियेम फोर बिजनिस एप यानि पेटियेम मेरचेंट एकाउंट आप पी ए से पेटियेम सर्विक्स एजेंट के दुवारा आप किवाईसी करवाते हैं तो आपको स्टैटल नाउ का आपशन इनस्टेंट मिल जाता है लेकिन गाइज अगर आप पेटियेम फोर बिजनिस यानि पेटियेम मरचेंट एकाउंट आप खुद से कीरियेट करते हैं आप अपने से बनाते हैं तो आपको स्टैटल नाउ का आपशन मिलने में कुछ समय लग सकता है यह हो सकता है साल भर भी लग सकता है तो गाइज अगर आप पेटी एम फोर विजनिस एप का एकाउंट आप खुद से बनाया है तो आपको सेटल नव का उप्सन नहीं मिलेगा और मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है इसमें 50-50 चांचेज रहता है और अगर आप पेटी एम सर्विस एजेंट के दोवारा पेटी एम मर्चेंट बनवाते हैं पेटी एम मर्चेंट एकाउंट बनव जाता है तो चलिए हम लोग यहां पर सेटल करके देख लेते हैं यहां पर सेटल नव पर क्लिक करेंगे और सेटल करने के लिए गाईज मिनिमाम आपका एमांट होना चाहिए वह पचास रुपया होना चाहिए गाईज पचास रुपया रहेगा तब ही आपके एकाउंट मे सेटल होगा प्रोशीट पर क्लिक कर लेते हैं प्रोशीट पर जैसे लिविक करते हैं गाईस तो यह जो है पेमेंट वो हमारे बैंक एकौन्ट में सेटल हो चुका है और देखिए मैसेज भी आ चुका है गाईज इस परकार से आप Paytm for business application में collect किया गया amount अपने bank account में settle कर सकते हैं गाईज अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर दीजे friends के साथ share कीजे और channel पर नए है तो channel को subscribe करके bell icon प्रेस कीजे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ thank you